हाई गायई वाकम त यूटूब तो आज किस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से create करते है 404 error page को for blogger किस तरह से show करवाना है 404 error page को हमें block के अंदर यह चीज़ मैं आपको बताऊंगा आज किस video के अंदर तो चलिए start करते हैं आजकिस video को तो सबसे पहले मैं बता दूँ 404 error page होती क्या चीज है जब आप किसी website को visit करते हो for example आप facebook में जाते हो वहां पर लिखते हो facebook.com slash officialrecry तो वहां पर मेरा page open होके आएगा उसी तरह से आप लोगों का URL भी होगा लेकिन suppose कीजिए हमने लिखा facebook.com slash आगे हमने कुछ भी लिख दिया ब्ला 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 एबी सी डी कुछ भी लिख दिया और वो page existing नहीं करता है वैसा कोई URL है ही नहीं वैसा कोई data है ही नहीं facebook के पास तो हमें क्या show होगा क्या वो data खुद बन जाएगा नहीं हमें वहाँ पे show होगा 404 error page यानि कि ये page है नहीं page cannot be found because page is not there तो ये error हमें show होना चाहिए वहाँ पे कब जब भी user wrong URL टाइप करे हमारी website में चाहे वो facebook हो चाहे google हो चाहे youtube हो चाहे कोई blog हो हमें हर जगा ये error show होगा हर बड़ी website में आपको ये error show होगा जब भी आप किसी website में जाके wrong URL paste करोगे example के तोर पे अगर मैं life hacker की website में जाता हूँ जो कि एक blog है और इसके आगे मैं लिखता हूँ slash blah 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 और enter करता हूँ तो यहाँ पे आपको एक error show होगा 404 page not found अभी मेरा internet यहां पे चल नहीं रहा फास्ट हमेशा वीडियो बनाते time ही होता है और तो चलो चल पड़ा तो यहां पे आगया error 404 ओके no post found इस तरह से इन्होंने यहां पे शो करवा है और अगर मैं facebook में जाके लिखता हूँ slash blah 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 enter तो यहां पे भी हमें इसी तरह का error show होगा this page is not available इन्होंने इस तरह से represent किया इस चीज़ को तो अब मैं पताऊँगा हम हमारी blog के लिए किस तरह से इस page को create कर सकते हैं जब कभी हम wrong URL डालेंगे तो पहले check कर लेते हैं किस तरह का हमारा blog है जब हम यहां पे कोई wrong URL पेस करते हैं तो blog क्या कि मैं लिखूँगा slash blah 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 enter तो यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे लिखा हूँ आता है sorry the page you were looking for in this blog does not exist तो हम चाहते हैं यहां पे 404 error आए या कुछ और लिखा हूँ आए तो वो चीज़ कैसे करते हैं वो मैं आपको पताऊँगा अब तो सबसे पहले हम जाएंगे blogger में फिर हम जाएंगे setting में setting के अंदर हम जाएंगे search preferences में search preferences में आपको option मिलेगी errors and redirections इसके अंदर आपको option मिलेगी custom page not found इस पे edit पे click कीजिए और edit पे click करने के बाद कुछ इस तरह का open होके आएगा यहां पे हम paste करेंगे code तो उस code को आप copy कर लिजी मेरे blog से यह रहा blog तो यहां पे मैंने article लिखा है creator 404 error page for your blogger slash blogspot blogs इस पे click कीजिएगा description में मैं URL दे दूँँगा post का और फिर यहां पे जाके यह जो code है इस code को copy कर लो and paste कर लो यहां पे और फिर shape changes कर दो हो गया अब मैं blog को refresh करता हूँ refresh और दिखेंगे यहां पे आ गया 404 error और लिखा हुआ आप यहां पे जाए तो custom text भीड़ा सकते हो आप चाहे तो image भी डाल सकते हो जैसे facebook ने डाली है मैं इस post के अंदर बहुत सारी design करके दे दूँगा आपको pages 404 page not found के और आप उनका use कर लोगे अपने blog page ली आप अगर सिर्फ और सिर्फ text change करना चाते हो यहां पे 404 के आगे कुछ और भी लिखना चाते तो आप simply वहां code पर जाहिए यहां पर और यहां पर edit कर सकते हैं मैं अपना नाम लिख देता हूं इसके आगे channel का नाम save changes अब यहां पर इसके आगे लिखा हूँ आएगा 404 recry refresh और देखिए 404 recry तो इस तरह से हम यह pages को create करते हैं तो thank you so much for watching this video please like share and subscribe कोई question तो आप comment section में पूछ सकते हैं and bye take care bye bye कर दो